जब आपको समझना आएं कि आपकी जिन्दगी में क्या चल रहा है तो इस लाइन को एक बार जरूर सुनिए जब खुद पर घमंट होने लगे तो एक चकर समशान का लगा लेना जब कभी भगवान को शुक्रिया करना चाहो तो किसी भूके को खाना किला देना और जब भी अपनी काया पर घुरूर होने लगे तो एक चकर वधा आश्रम का लगा लेना जब तुम्हें लगने लगे कि तुमसे सरुषिस्ट कोई नहीं तो एक बार आसमान को देख लेना अगर कभी तुम्हें लगे कि मैं कभी गलत नहीं हो सकता तो एक बार अपने अतीत में जाक लेना जब भी आपको लगे कि मुझसे सक्तिशाली कोई नहीं तो एक बार हाथ पर बंधी उस घड़ी को देख लेना तो तुम्हें पता चल जाएगा कि शक्ते जाली तो नहीं बल्कि तुम्हारा समय है धर्म क्या है? प्यासे को पानी पिलाना, भूके को खाना खिलाना, नर्गन को वस्तर देना, अंधे को मार्ग दिखाना, पीडित के दुख हरना, पतीत को पावन करना शांत को शांत करना, यहीं तो है सभी मनुष्य का असले धन, किसी ने पूछा, तुम्हारी सोच के अनुसार, धार्मिक मनुष्य कोन है? एक बिहद ही कुखसूरत जवाब आया, धार्मिक वह है, जो दूसरों को समझता है, दूसरों का दुख दूर करता है, और दूसरों का चीजे ऐसी होती है, जो आप पीला कोजिसों के बावजूद भी कभी नहीं बदलती, क्योंकि उन्हें तो सिर्फ वक्त बदलता है, तो आप कभी भी, खुद को न बदले, सिर्फ वक्त के बदलने का इंतिजार करें,